Hello everyone, welcome to StudyIQ. So study IQ के इस वीडियो में हम करेंगे art and culture का सेट नंबर टू। सेट नंबर वन मैंने अपलोड कर दिया था, जिसमें हम बेसिकली art and culture के एक साल के करंट अफेयर हम कवर कर रहे हैं और हम ये एक जुलाई से लेके और तीस अप्रैल तक के एक साल के art and culture के करंट अफेयर कवर करेंगे। और एनवायरनमेंट इकोलॉजी के भी एक साल के करंट अफेयर मैं ही कवर करूंगा। पॉलिटी और, अ, पॉलिटी और इंटरनेशनल रिलेशंस के कवर करेंगे राहुल सगांवकर सर। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेट नंबर टू। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो है परंपरा सीरीज़ के बारे में। परंपरा सीरीज़ एक नेशनल फेस्टिवल है ऑफ म्यूज़िक एंड डांस, यानी कि एक राष्ट्रीय त्यौहार है संगीत और, अ, और नृत्य का, म्यूज़िक एंड डांस का। इनमें से कौन सा संगठन यानी कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इसे कंडक्ट करता है हर साल? National school of drama NSD, Natya Tarangini, Sangeet Vidya Niketan या तानसेन संगीत महाविद्यालय। इनमें से कौन आयोजन करता है परंपरा सीरीज का और पिछले तेईस साल से कर रहा है? इनफैक्ट इस बार यूनाइटेड नेशंस के सपोर्ट से भी किया गया था ये। सो इसको कंडक्ट करता है नाट्य तरंगिनी। सो आंसर है ऑप्शन बी, नाट्य तरंगिनी। चलिए अगला जो सवाल है वो भी एक फेस्टिवल से है जो बहुत पॉपुलर है और ये है Tansen festival. So Tansen festival के बारे में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? ये मध्य प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है हर साल तानसेन फेस्टिवल, और इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करता है आगा खान फाउंडेशन। सो देखते हैं ऑप्शंस। पहला वाला ऑप्शन ठीक है, ये मध्य प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया जाता है ग्वालियर में, क्योंकि ग्वालियर में जन्म हुआ था तानसेन का, जो कि, अ, राजा अकबर के नवरत्न में से एक थे। और आगा खान फाउंडेशन करता है नहीं, तो बी ऑप्शन गलत है। अ, इसको जो कंडक्ट करता है वो है उस्ताद अलाउद्दीन खान कला एवं संगीत अकेडमी, जो मध्य प्रदेश के संस्कृति मंत्रालय के अधीन काम करती है एक ऑर्गेनाइजेशन। तानसेन संगीत समारोह ये एक गांव में होता है जिसका नाम है बेहत गांव, ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में, और पूरी दुनिया से यहाँ पे म्यूजिक लवर्स और आर्टिस्ट आते हैं और परफॉर्म करते हैं। तो इसमें जो तानसेन है उन्हें, अ, ट्रिब्यूट दी जाती है। और यहाँ पे ये भी याद रखिए कि जो आगा खान फाउंडेशन है वो एक अवार्ड देती है जिसका नाम है आगा खान अवार्ड। और आगा खान अवार्ड कौन से फील्ड में दिया जाता है? आर्किटेक्चर, वास्तुकारिता के क्षेत्र में ये हर साल एक अवार्ड दिया जाता है। और ये बहुत बहुत ज़्यादा पॉपुलर अवार्ड है, इसका नाम है Aga Khan award. It is given in the field of architecture. तो इसमें, अ, ए ठीक है, सिर्फ आंसर है ओनली ए इज करेक्ट। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत का पहला टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर वो कर्नाटका में बन रहा है। क्लस्टर अप्रोच क्या होती है? क्लस्टर मतलब क्या होता है? क्लस्टर मतलब होता है जब हम एक ही तरह की इंडस्ट्री एक जगह पे लगाते हैं, उससे रिसोर्सेज की जो शेयरिंग है वो हो जाती है। जैसे मान लीजिए अगर मुझे टेक्सटाइल की एक मिल लगानी है तो मैं बहुत सारे टेक्सटाइल के मिल एक ही जगह पे लगा दूंगा, जिससे रिसोर्सेज की शेयरिंग हो जाए। जब रिसोर्सेज की शेयरिंग हो जाती है तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाती है। इसको बोलते हैं इकोनॉमीज ऑफ स्केल।
अगर आप बल्क प्रोडक्शन करते हैं, बहुत बड़े लेवल पे प्रोड्यूस करते हैं चीज़ें, क्योंकि एक जगह पे क्लस्टर है, राइट, तो फिर वो सस्ती पड़ती हैं, इसे इकोनॉमीज ऑफ स्केल कहा जाता है। और जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन डाउन हो जाता है तो हमारा जो प्रॉफिट है वो बढ़ जाता है, इसे क्लस्टर अप्रोच बोलते हैं, राइट। तो भारत का पहला खिलौना विनिर्माण क्लस्टर यानी टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर ये कर्नाटका में बनेगा। दूसरा ऑप्शन है कि गुजरात के कच्छ में एक खिलौने होते हैं जिन्हें बोलते हैं थिगड़ा ढिंगला डॉल्स, गुड़िया बना देते हैं जैसे डॉल्स की टॉय बना देते हैं। तो थिगड़ा ढिंगड़ा ढिंगला डॉल्स जो हैं ये वुड की बनी हुई होती हैं, वुड। तो कौन सा ठीक है इसमें? इसमें फर्स्ट ऑप्शन ठीक है। कर्नाटका में एक जगह है जिसे कोप्पाल बोलते हैं, कोप्पाल। और कर्नाटका के कौन से टॉयज फेमस हैं? एक मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताए थे जो हैं चन्ना पटना टॉयज, दूसरे हैं किनहल टॉयज और तीसरे हैं कोप्पाल टॉयज। तो ये जो तीन टॉयज हैं कर्नाटका के ये फेमस हैं, Kinhal K I N H A L Kinhal cluster, Channapatna cluster and Koppal cluster. और कोपाल एक कारण से न्यूज़ में और आया था, ये मैंने आपको एनवायरनमेंट वाला जो वीडियो है उसमें बताया था। ये न्यूज़ में इसलिए आया था क्योंकि यहाँ पे कर्नाटका की पहली इंडियन ग्रे वुल्फ सेंचुरी बनी है, अभी अभी बनी है एक महीने पहले, इंडियन ग्रे वुल्फ सेंचुरी बनी है यहाँ पे। तो दूसरा ऑप्शन गलत है। थिगड़ा मतलब होता है एक कपड़े का टुकड़ा, राइट। तो जो वेस्ट क्लॉथ होता है, जो वो कपड़ा जो यूज़ का अब नहीं है उसे थिगड़ा बोलते हैं। तो जो रेमनेंट होते हैं उस कपड़े के, उससे बनाई जाती है। तो कपड़े से बनती है ये डॉल, ना कि वुड से। तो बी ऑप्शन गलत है। तो इसका आंसर भी है ओनली ए इज करेक्ट, यानी कि फर्स्ट। यहाँ पे आप ये डॉल दे सक, देख सकते हैं, ये है थिगड़ा ढिंगला डॉल कच्छ की, और ये small pieces of waste fabric से बनती है जिसे थिगड़ा कहा जाता है। जनरली इन्हें वुमेन बनाती हैं, ट्रेडिशनल कच्छी फैमिलीज जो हैं वो इन्हें बनाती हैं। चलिए अब आते हैं अगले सवाल पे। ये हैंडीक्राफ्ट से है, हैंडीक्राफ्ट Static, राइट। इनमें से सही मैच कौन सा नहीं किया हुआ है? यहाँ पे लेफ्ट में एक हैंडीक्राफ्ट दिया है, फेमस कोई भी चीज़, कोई प्रोडक्ट दिया है, और राइट में एक स्टेट दिया हुआ है। सो, सबसे पहले है सानखेड़ा फर्नीचर, ये गुजरात से आता है। Fire work craft, fire work craft का मतलब है पटाखे या आतिशबाजी, ओके। ये बारपेटा, बारपेटा कहाँ है? बारपेटा असम में है। फिर है फुलकारी, फुलकारी है यूपी की यानी उत्तर प्रदेश, और खत्म बंद है जम्मू एंड कश्मीर। तो इनमें से कौन सा ठीक है? ये टफ क्वेश्चन है, इसमें ऑप्शंस जो हैं वो काफ़ी डेप्थ में हैं। आपको art & Culture में हैंडीक्राफ्ट्स भी पढ़ने हैं और काफ़ी डेप्थ में पढ़ने हैं। सानखेड़ा फर्नीचर ये ठीक है, ये गुजरात का फर्नीचर है। सानखेड़ा एक जगह है जहाँ पे ये फर्नीचर बनाया जाता है। उसके बाद फायर वर्क क्राफ्ट, देखो भारत में पटाखे जो बनते हैं वैसे तो आ, कई जगह बन सकते हैं, लेकिन जो दो सबसे फेमस हैं जो जिन्हें क्लस्टर बोलते हैं, तो एक तो है बारपेटा आसाम में, तो ये एक ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, और दूसरा है एक जगह है जिसे बोलते हैं सिवाकासी, और सिवाकासी विरुधुनगर में है, विरुधुनगर तमिलनाडु, यहाँ पे भी फायरवर्क क्राफ्ट यानी पटाखे बनाए जाते हैं। दिवाली के लिए पटाखे या ओकेजन्स के लिए, इवेंट्स के लिए यहीं बनते हैं। असम के बारपेटा में और विरुधुनगर तमिलनाडु के सिवाकासी में। तो सेकंड ऑप्शन भी ठीक है। फिर फुलकारी, फुलकारी है पंजाब की, पंजाब का होता है एक हैंडीक्राफ्ट फुलकारी। और उत्तर प्रदेश का जो होता है लखनऊ में होता है, जिसे बोलते हैं चिकनकारी। तो यूपी का जो होता है वो चिकनकारी होता है, ना कि फुलकारी। और एक मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कलमकारी। कलमकारी कहाँ का होता है? कलमकारी दो तरह का मैंने बताया था, याद है? श्री कला हस्ती और मछलीपट्टनम। तो ये दोनों आंध्र प्रदेश का होता है। तो कलमकारी आर्ट है आंध्र प्रदेश का। और खत्म बंद क्या होता है? खत्म बंद होता है जम्मू कश्मीर में, ये भी ठीक है, ए भी ठीक है, बी भी ठीक है और डी भी ठीक है। तो इसमें सी गलत है, आंसर है। ये पूछा है कौन सा करेक्ट मैच नहीं है, तो ओनली सी यानी कि सेकंड। देखो खत्म बंद ये होता है कि आपका जो घर है, घर की जो छत होती है वहां पे ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स में सीलिंग डाली जाती है। सीलिंग मतलब छत, राइट। तो जब आप छत बनाते हैं, छत बनाते हैं तो उस उससे एक ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स में बनाई जाती है। तो ये जम्मू कश्मीर में फेमस है, इसको खत्म बंद कहा जाता है। तो ये ठीक है। इनफैक्ट जम्मू कश्मीर में आपको कुछ और एक दो बता देता हूं मैं क्राफ्ट्स, जैसे पश्मीना शॉल। पश्मीना शॉल मिलती है एक गोट से, यानी कि एक बकरी से, जिसे पश्मीना बोलते हैं, राइट। और दूसरी होती है शहतूश शॉल, ये मिलती है चीरू गोट से, जिसे हम तिब्बतन एंटीलोप बोलते हैं, इसे बोलते हैं तिब्बतन एंटीलोप। तो पश्मीना शॉल और शहतूश शॉल ये दोनों ही हमें मिलती हैं जम्मू कश्मीर में। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में एक विंडो जो बनाते हैं, दरवाजे या विंडो, उन पे लेटिस वर्क किया जाता है, जिसे बोलते हैं पंजरकारी। पंजरकारी, तो पंजरकारी भी जम्मू कश्मीर में इंपॉर्टेंट एक, it's a kind of a handicraft of Jammu and Kashmir. So इसका आंसर है सेकंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। अयोध्या का जो राम टेम्पल बनेगा उसमें जो वास्तुकारिता होगी, यानी उसमें जो आर्किटेक्चर होगा, वो कौन से स्टाइल का होगा? ओके, टेम्पल में आपने कई तरह के आर्किटेक्चरल स्टाइल पढ़े होंगे। अयोध्या में जो राम टेम्पल बनेगा उसका आर्किटेक्चर स्टाइल क्या होगा? सिर्फ नागर, उसमें सिर्फ नागर आर्किटेक्चर होगा, कोई और नहीं होगा, या उसमें नागर और कुछ हद तक कलिंग आर्किटेक्चर भी होगा, नागर और चंपा आर्किटेक्चर होगा, या नागर और होयसला आर्किटेक्चर होगा। होयसला आर्किटेक्चर आपने ज़रूर सुना होगा, कर्नाटक में जो होयसला ग्रुप ऑफ टेम्पल्स हैं, जिनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाने की बात चल रही है। कर्नाटका ने लास्ट ईयर रिक्वेस्ट भी किया था कि होयसला ग्रुप ऑफ टेम्पल्स को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में नॉमिनेशन के तौर पे भेजा जाए। कर्नाटका में दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, हम्पी और पट्टाडकल ग्रुप ऑफ टेम्पल, जिनमें विरूपाक्ष टेम्पल वगैरह आते हैं।
सो इसका आंसर है ए, ओनली नागर आर्किटेक्चर। तो इसमें सिर्फ नागर आर्किटेक्चर होगा। नागर, नागर आर्किटेक्चर मैं आपको समझा देता हूं एक बार। यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये बहुत, अ, एक खूबसूरत डायग्राम है, अ, अयोध्या में जो टेम्पल बनेगा उसका। तो मैं आपको बता देता हूँ इसमें नागर, अ, आर्किटेक्चर कैसे होगा। हम आगे से शुरू करते हैं। अब अगर आप इसको ध्यान से देखें तो इसमें जो ये मंदिर है ये ज़मीन से उठा हुआ है, जो कि एक नॉर्थ इंडिया के मंदिर या नागर आर्किटेक्चर में देखा जाता है कि मंदिर बिल्कुल ज़मीन पे नहीं होते, ज़मीन से थोड़ा उठे होते हैं। इसको बोला जाता है जगती, J A G A T I, जगती। जगती मतलब जब, अ, मंदिर एक रेज्ड प्लेटफॉर्म पे होता है तो उसे बोलते हैं जगती। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो एरिया है जहाँ से आप प्रवेश करेंगे, राइट, तो ये पूरा एरिया, चाहे आप यहाँ से प्रवेश करें चाहे आप यहाँ पे बैठें, तो इसको बोला जाता है मंडप। तो पूरा एरिया जहाँ पे, मतलब बेसिकली एक मंदिर के द्वार से लेके और गर्भगृह तक जहाँ पे मूर्ति रखी होती है या मेन डीटी रखी होती है, पूरा जो बीच का एरिया होता है उसे मंडप बोलते हैं। मंडप को भी फिर दो भागों में हम विभाजित कर सकते हैं। शुरू में होता है अर्ध मंडप और बाद में बड़ा हॉल जो होता है उसे हम मंडप बोलते हैं। हालांकि ये मंदिर टू मंदिर वेरी कर सकता है, लेकिन, अ, मंडप होता है और मंडप बेसिकली द्वार से लेके पूरा गर्भगृह तक का बीच का जो एरिया है उसे हम मंडप बोलते हैं। फिर यहाँ पे जहाँ पे, अ, एक्चुअल में, अ, भगवान राम की जहाँ डीटी रखी जाएगी वो है गर्भगृह, तो उसे हम गर्भगृह बोलते हैं। और उसके ऊपर जो ये एरिया है इसको ध्यान से देखिए, अब ये, ये है शिखर और ये थोड़ा पिरामिडल शेप का है। अगर आप इसकी शेप देखें तो थोड़ी सी आप पिरामिडल शेप के कहेंगे इसे। और जो दक्षिण भारत के मंदिर होते हैं उनमें गर्भगृह होता है, लेकिन उसके ऊपर का जो एरिया है उसे बोलते हैं विमान। तो नॉर्थ इंडिया में नागर आर्किटेक्चर में शिखर होता है, साउथ इंडिया में विमान होता है। उसके बाद यहाँ पे ये एक प्र-, परिक्रमा भी होगी, यहाँ पे परिक्रमा का प्रोविजन होता है मंदिर में, प्रदक्षिणा पथ जिसे बोलते हैं वो भी यहाँ पे होता है। और ऊपर देखिए यहाँ पे ये ध्वज है और इसके ऊपर जो शिखर है इसके ऊपर अगर ध्यान से देखें तो ये जो आकृति है इसे बोलते हैं कलश, इसे बोला जाता है कलश। तो ये टिपिकल, अ, नागर आर्किटेक्चर है। अगर आप इसमें एक चीज़ और नोटिस करें कि कोई दीवार नहीं है चारों तरफ, जैसे कि, अ, द्रविड़ जो आर्किटेक्चर होता है साउथ इंडिया में उसमें मंदिर के चारों तरफ दीवार होती है, राइट। तो ये एक और डिफरेंस होता है इसमें। अगर एक चीज़ और नोट करें कि कोई पानी का स्रोत नहीं है, मतलब कोई कुंड नहीं है, कोई तालाब नहीं है मंदिर के परिसर में, राइट, जैसा कि साउथ इंडिया में होता है, मंदिरों में कुंड होते हैं या तालाब होता है, पानी का स्रोत होता है, तो वो द्रविड़ आर्किटेक्चर में देखा जाता है। एक और इंपॉर्टेंट डिफरेंस ये है कि म-, जब मंदिर स्टार्ट होता है, एकदम जब मंदिर में हम एंटर करते हैं तो वहाँ पे भी जो द्वार होते हैं साउथ इंडिया के मंदिरों के जो, अ, अ, वो काफ़ी सजे होते हैं, काफ़ी मतलब बड़े होते हैं, विशाल होते हैं। यहाँ पे देखिए कोई द्वार ऐसा नहीं है ऐसा सच, बहुत छोटा है अगर है तो। साउथ इंडिया में बहुत बड़े होते हैं और उनको हम बोलते हैं गोपुरम।
तो ये वर्ड भी आप देखेंगे द्रविड़ आर्किटेक्चर में होता है गोपुरम। और फिर कुछ आर्किटेक्चर और हैं हमारे छोटे छोटे, कलिंग आर्किटेक्चर है या जो दोनों को मिक्स करके बनता है नागर और द्रविड़ को, जिसको हम वेसर स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर बोलते हैं, वो भी है। तो कई तरह के आर्किटेक्चर आपको डिटेल में पढ़ने हैं। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा ये ध्यान रखिए कि जो ये मंदिर है इसके जो मुख्य वास्तुकार हैं यानी जो चीफ आर्किटेक्ट हैं उनका नाम है चंद्रकांत भाई सोमपुरा, जिन्होंने अक्षरधाम मंदिर गुजरात वाला डिज़ाइन किया था। और इनके जो ग्रैंडफादर थे प्रभाकर जी सोमपुरा, उन्होंने सोमनाथ मंदिर जो है गुजरात में उसे डिज़ाइन किया था। फिर इसमें जो पत्थर यूज़ होगा अयोध्या मंदिर को बनाने में वो बंशी माउंटेन्स है राजस्थान में, वहाँ से लिया जाएगा। Okay, now let's do the next question. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? नागार्जुन वेश ये कहा जाता है जब it is associated with dressing Lord Jagannath as Lord Krishna. Nagarjuna Besh एक ओकेजन आता है जब हम भगवान जगन्नाथ को, भगवान जगन्नाथ आप जानते हैं उड़ीसा की बात हो रही है, पुरी की बात हो रही है, जब हम उनको ड्रेस करते हैं लॉर्ड कृष्णा की तरह। और दूसरा ऑप्शन ये है कि भगवान जगन्नाथ की जो रथ यात्रा होती है उसमें जो झांकी निकाली जाती है, जो प्रोजेशन निकाला जाता है, वो जगन्नाथ मंदिर में ले जाया जाता है। तो देखते हैं इसमें दोनों ऑप्शन। पहला ऑप्शन गलत है। देखिए नागार्जुन वेश जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये 2020 में हुआ था, 26 साल के बाद। पिछला नागार्जुन वेश जो हुआ था 1994 में हुआ था। बेसिकली हम क्या करते हैं इसमें, सहस्र अर्जुन एक योद्धा थे जिनका परशुराम ने वध किया था, तो उस ओकेजन को हम कमेमोरेट करने के लिए जो भगवान जगन्नाथ हैं उन्हें हम ड्रेसअप करते हैं भगवान परशुराम की तरह। तो इसका इसका जो पहला स्टेटमेंट है इसमें कृष्णा को रिप्लेस कर दीजिए परशुराम से। परशुराम जो थे वो विष्णु के अवतार थे। ओके, परशुराम जो थे वो विष्णु के अवतार थे। सो नागार्जुन बेश एक ओकेजन आता है जिसमें हम जो भगवान जगन्नाथ हैं उन्हें हम परशुराम की तरह ड्रेसअप करते हैं, वॉरियर की तरह, योद्धा की तरह। और उसके बाद जो रथ यात्रा है वो जगन्नाथ मंदिर नहीं जाती, वो जगन्नाथ मंदिर से गुंडीचा टेम्पल जाती है और फिर वापस आती है। तो ये दूसरा ऑप्शन भी गलत है। तो इसका आंसर है नन इज करेक्ट. मैं बता देता हूँ एक्चुअली इसमें क्या होता है। पहले मैं आपको फोटो दिखाता हूँ। इस फोटो को देखिए, इसमें जो जगन भगवान जगन्नाथ हैं उनके भाई बालभद्र और सुभद्रा, तो ये तीन हैं और इनका जो प्रोजेशन है वो जगन्नाथ मंदिर से ले जाके गुंडीचा टेम्पल में जाता है। तो जगन्नाथ मंदिर से गुंडीचा टेम्पल और फिर वापस आता है, और जब वापस आता है तो हम उसे बोलते हैं बहुदा यात्रा, बहुदा यात्रा। क्लियर? तो ये नागार्जुन बेश क्योंकि 26 साल के बाद हुआ है, so it becomes very important for your exam. और यहाँ पे आप देख सकते हैं भगवान जगन्नाथ, बालभद्रा और सुभद्रा, इन तीनों को वॉरियर की तरह, योद्धा की तरह ड्रेसअप किया गया है। इसको बोलते हैं नागार्जुन बेश।
चलिए अब आते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे। शोभा नायडू, इनकी डेथ हो गई अभी अभी। ये कौन से क्लासिकल डांस की एक्सपोनेंट थी, यानी किस क्लासिकल डांस से एसोसिएटेड थी? In fact she was not just an exponent, she was one of the pioneers. ये एक सबसे जो कहते हैं अपने फील्ड में अग्रणी, उनमें से थी। सो ये थी कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी जो क्लासिकल डांस है ये आंध्र प्रदेश का डांस है, और सतरिया है असम का। कथकली कहाँ का है? कथकली केरला का है। कुछ लोग कथकली को कथक से कंफ्यूज करते हैं। कथक जो है मेनली यूपी, लेकिन नॉर्थ इंडिया में किया जाता है। सो आप ये नहीं कह सकते कि कथक सिर्फ यूपी में किया जाता है। Kathak is basically a classical dance of North India. और फिर भारतनाट्यम, भारतनाट्यम आसान है, तमिलनाडु। क्लियर? तो ये याद रखिए आप। और शोभा नायडू एसोसिएटेड थी कुचिपुड़ी से। चलिए अब देखते हैं इनमें से कौन सा सही मैच नहीं किया हुआ। ये जो फेस्टिवल है जो यहाँ पे लिखे हैं सारे किसी ना किसी टाइम पे पिछले एक साल में मनाए गए हैं, तो देखते हैं कौन सा सही मैच नहीं है। सबसे पहला पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड का है, हरेला फेस्टिवल हरियाणा का है, आदि पेरक्कू तमिलनाडु का है और विशु जो है वो केरला का है। देखो फेस्टिवल जो हैं again these are very frequently asked in the UPSC exam, तो इनमें देखते हैं। देखो विशु फेस्टिवल जो है ये मलयाली न्यू ईयर को बोलते हैं, it is the Malayali new year, तो ये ठीक है, Kerala Malayali, right, Kerala Malayali new year को विशु बोलते हैं। तमिलनाडु का फेस्टिवल आदि पेरक्कू है, ये भी ठीक है। और तमिलनाडु में नए साल को क्या बोलते हैं? Puthandu. Puthandu is the Tamil new year. उसके बाद हरेला, हरेला फेस्टिवल जो है ये मेनली उत्तराखंड का है, ना कि हरियाणा, तो सेकंड ऑप्शन गलत है एकदम। ये उत्तराखंड का फेस्टिवल है, एक तो हरेला और एक भितौली, भितौली और हरेला। वैसे हरेला आ, ये नहीं कह सकते पूरी तरह से उत्तराखंड में ही है, हिमाचल में भी कुछ एरियाज हैं जहाँ पे हरेला फेस्टिवल मनाया जाता है, लेकिन आप ठीक है, आपके लेवल तक ठीक है कि आप उत्तराखंड मार्क करिए, वो ठीक है। पक्के पागा हॉर्नबिल, हाँ ये ट्रिकी है। देखो हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड का है ये तो आपको पता होगा, लेकिन पक्के पागा हॉर्नबिल अरुणाचल का है, नागालैंड का नहीं है, तो इसका आंसर अरुणाचल होना चाहिए। ऑप्शन ए भी गलत है, तो इसका आंसर है फर्स्ट। ए और बी सही मैच नहीं किए हुए हैं। अब इसके बारे में थोड़ा आपको बता देता हूं, हॉर्नबिल और पक्के पागा हॉर्नबिल। देखो हॉर्नबिल तो नागालैंड का है, इसमें तो कोई शक नहीं है। पक्के पागा हॉर्नबिल क्या है फिर? बेसिकली अरुणाचल प्रदेश में एक नया डिस्ट्रिक्ट बना है जिसको बोलते हैं पक्के केसांग। पक्के केसांग में एक टाइगर रिजर्व है जिसको बोलते हैं पक्के टाइगर रिजर्व। अरुणाचल प्रदेश में तीन टाइगर रिजर्व हैं, राइट, मौलिंग है, आ, नाम डफा है और ये है पक्के, कमलांग है, मौलिंग जो है कमलांग टाइगर रिजर्व भी है जो पचासवां टाइगर रिजर्व था। सो पक्के केसांग डिस्ट्रिक्ट में पक्के टाइगर रिजर्व जो है वहाँ पे पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है। और ये एक बर्ड होता है जिसको, जिसका कंजर्वेशन एफर्ट लिया जाता है वहाँ पे, इसलिए मनाया जाता है पक्के पागा हॉर्नबिल। तो ये नागालैंड का नहीं अरुणाचल प्रदेश का है, तो इसमें आंसर होगा A and B are incorrect. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
गंगा अवलोकन, ये गंगा नदी का पहला म्यूजियम है जो इंडिया में बना है। गंगा नदी के ऊपर कोई म्यूजियम इंडिया में नहीं है, ये पहला म्यूजियम है। दूसरा, ये चांदी घाट पे बना है जो कि हरिद्वार में है, गंगा अवलोकन म्यूजियम। और तीसरा, गंगा नदी का जो बर्थ प्लेस कहा जाता है वो देवप्रयाग को कहा जाता है। तो देखते हैं इसमें पूछा है सही कौन सा है। गंगा अवलोकन पहला म्यूजियम है गंगा नदी पे, ये ठीक है। और ये चांदी घाट पे बना है हरिद्वार में, ये भी ठीक है। और गंगा नदी का बर्थ प्लेस देवप्रयाग है, ये भी ठीक है, क्योंकि जब गंगा नदी को जैसे हम बोलते हैं कि गंगोत्री ग्लेशियर से निकली तो उस समय वो गंगा नहीं कहलाती, राइट, भगीरथी कहलाती है। और भगीरथी में जब अलकनंदा आके मिलती है तो दोनों के संगम से फिर जो बनता है वो है गंगा रिवर देवप्रयाग में। तो इसका आंसर है ऑल आर करेक्ट. चलिए अब आते हैं हमारे सेकंड लास्ट क्वेश्चन पे। इंटरनेशनल सैंड आर्ट फेस्टिवल, अंतर्राष्ट्रीय जो सैंड आर्ट, सैंड आर्ट के आप हमारे वो जानते होंगे बहुत सारे सुदर्शन पटनायक और भी जो बाकी लोग हैं सैंड आर्ट करते हैं। So international sand art festival ये चंद्रभाग बीच में कंडक्ट किया गया। और दूसरा चंद्रभाग बीच जो है ये ओडिशा का पहला और ओनली ब्लू फ्लैग बीच है। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट जो है इसे देता है एफ ई ई, एक ऑर्गेनाइजेशन है एफ ई ई, वो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट देता है, जिसका मतलब वो बीच अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड्स का है, इसमें बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं, एक बीच को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिलता है। चंद्रभाग बीच जो है ये पहला ब्लू फ्लैग बीच है पूरे इंडिया का, ये ठीक है, लेकिन ये ओडिशा का एकमात्र ब्लू फ्लैग बीच है, ये ठीक नहीं है। ओडिशा में एक ब्लू फ्लैग बीच और है जिसको बोलते हैं गोल्डन बीच, जो कि पुरी में है। सो बी ऑप्शन गलत है और पहला ऑप्शन ठीक है कि international sand art festival Chandrabhaga beach पे होता है। सो इसका आंसर है ओनली ए इज करेक्ट. चलिए अब आते हैं हम एक डिफिकल्ट सवाल पे। गुजरात सरकार ने अपनी सबसे पहली हेरिटेज टूरिज्म पॉलिसी दी है, ठीक है, पहली बार है गुजरात में कि हेरिटेज टूरिज्म पॉलिसी आई है, तो इस पॉलिसी के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ठीक नहीं है? इस पॉलिसी के तहत जो भी गुजरात के ऐतिहासिक पैलेसेस हैं, फोर्ट हैं, किले हैं, स्मारक हैं, उनमें होटल और रेस्टोरेंट बनाए जाएंगे। यानी जो जो गुजरात के फोर्ट हैं, किले वगैरह हैं, उनमें होटल्स और रेस्टोरेंट्स ओपन किए जाएंगे। दूसरा, ये पॉलिसी सिर्फ उन्हीं हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट्स पे अप्लाई होगी जो 1 जनवरी 1950 के पहले बने हुए हैं। तीसरा, भारत की जो, भारत के पास एक ही यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो मिक्स्ड कैटेगरी में आती है और वो गुजरात में है। और चौथा, नन ऑफ दीज. तो देखते हैं इसमें पहला ऑप्शन ठीक है। हेरिटेज टूरिज्म का मतलब ही यही होता है कि जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो टूरिस्ट हैं वो इन जगह पे आके रहें और एक एक्सपीरियंस लें कि उस समय राजा महाराजा कैसे रहा करते थे, यानी कि जो फोर्ट हैं, जो, जो स्मारक हैं, उनमें होटल और रेस्टोरेंट बनाए जाएंगे, ये ठीक है। और ये भी ठीक है कि ये पॉलिसी उन्हीं स्मारक पे एप्लीकेबल होगी जो 1 जनवरी 1950 से पहले के बने हैं, लेकिन सी ऑप्शन गलत है, तो आंसर इसका सी है। देखिए, भारत में एक ही मिक्स्ड कैटेगरी की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। पहले तो ये बता दूं, भारत में 38 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं।
38 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इंडिया में, और उनमें 30 जो हैं वो कल्चरल हैं, 7 जो हैं वो नेचुरल हैं और एक है मिक्स्ड। और वो एक मिक्स्ड कौन सी है? Kanchenjunga national park. Kanchenjunga national park Sikkim में है, ना कि गुजरात में। तो वो, अ, गुजरात में भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, अहमदाबाद शहर है, पावागढ़ चंपानेर आर्कियोलॉजिकल पार्क है और पाटन डिस्ट्रिक्ट में रानी की वाव, ये तीन हैं, लेकिन मिक्स्ड कैटेगरी में इनमें से नहीं है कोई, तो इसमें ऑप्शन सी गलत है। और हमारा आज का आखिरी सवाल, इनमें से कौन सा, अ, प्लेस है जो छौ नाम का एक फोक डांस होता है, एक लोक नृत्य होता है जिसे बोलते हैं छौ, उससे एसोसिएटेड है? पुरुलिया बंगाल में, सरायकेला झारखंड में, मयूरभंज ओडिशा में या मधुबनी बिहार में। तो छौ नृत्य कहाँ कहाँ पे किया जाता है? देखो छौ नृत्य बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें जनरली मास्क यूज़ होता है, यहाँ पे आप मास्क भी देख सकते हैं। और ये पुरुलिया में किया जाता है बंगाल में, जिसे पुरुलिया छौ बोलते हैं। सरायकेला छौ किया जाता है झारखंड में और मयूरभंज छौ किया जाता है ओडिशा में, मधुबनी बिहार में नहीं किया जाता। क्लियर? तो इसमें डी गलत है। पूछा है ठीक कौन सा है, तो आंसर है ए बी एंड सी। कौन से प्लेसेस एसोसिएटेड हैं, तो ऊपर के तीन, यानी आंसर है ए बी एंड सी। चलिए अब आपसे एक सवाल पूछता हूं। एक मास्क यूज होता है जिसे बोलते हैं कुशमंडी मास्क। कुशमंडी, कुशमंडी का जो मास्क होता है, कौन सा नृत्य है और कौन सा राज्य है जिसमें ये मास्क वो नृत्य करते समय पहना जाता है? देखते हैं कौन इसका आंसर कमेंट्स में लिख के बताता है। सो ये था हमारा art & Culture का सेट नंबर 2। इंतजार करिए जब मैं सेट नंबर 3 लेकर आऊँगा। आ, मैं साइड बाय साइड एक साल के जो एनवायरनमेंट इकोलॉजी के Current Affairs हैं वो भी स्टार्ट कर दूंगा। So see you in set 3, take care.